इजरायल हमास युद्ध के बीच इजरायल और ईरान के बीच भी जंग की आशंका बढ़ गई है। इसे लेकर अमेरिका से रूस, जर्मनी और भारत जैसे देश अभी से सतर्क हो गए हैं। भारत सहित सभी देश मिडिल ईस्ट के देशों को लेकर एडवाइजरी जारी कर रहे हैं। रूस और जर्मनी ने ईरान और इजरायल के लिए अपनी उड़ानें रद्द कर दी। साथ ही मध्य पूर्व के देशों से संयम बरतने को कहा। इजरायल और ईरान से भी धैर्य बनाए रखने की अपील की है, मगर हालात बिगड़ते ही जा रहे हैं। मध्य पूर्व के देशों में भीषण वार छिड़ने की आशंका से भारत भी सतर्क हो गया है। भारतीय विदेश मंत्रालय ने अपने नागरिकों को ईरान और इजरायल की यात्रा नहीं करने की सलाह दी है। साथ ही इन दोनों देशों में रह रहे नागरिकों को भारतीय दूतावास से संपर्क कर अपना पंजीकरण कराने की सलाह दी है। इससे मध्य पूर्व के देशों में भयंकर अशांति, असुरक्षा, महंगाई और कीमतों में बढ़ोतरी के साथ आम नागरिकों के जीवन पर खतरा भी बढ़ गया है। इजरायल और ईरान में ये दुश्मनी उन्नीस के समय की है, जब ईरान में इस्लामिक क्रांति हुई थी। ईरान में पश्चिम को चुनौती देने वाले नेतृत्व का उदय हुआ। इसके बाद से ही ईरान ने इजरायल को मिटाने की बात करने लगा। ईरान का आरोप है कि इजरायल ने मुसलमानों की जमीन पर अवैध कब्जा किया है। ईरान इजरायल को देश के तौर पर मान्यता भी नहीं देता। इजरायल युद्ध में तनाव की जड़ें तभी से जम चुकी थी, मगर इस बीच इजरायल हमास वार ने इसको और चिंगारी दे दी। ईरान गाजा पर इजरायली हमले के खिलाफ है। उसने कई बार गाजा हमला बंद करने या फिर ईरानी हमला झेलने के लिए तैयार रहने की चुनौती भी दी थी, मगर अब इजरायल ने सीरिया में दमिश्क स्थित ईरानी दूतावास पर हमला किया तो ईरान को सीधे जंग में कूदने का मौका मिल गया। बीते एक अप्रैल को दमिश्क में इजरायल ने ईरानी दूतावास परिसर पर हमला किया था। इसके बाद से ईरान ने इजरायल से बदला लेने की कसम खाई। इस इजरायली हमले में एक शीर्ष ईरानी जनरल और छह अन्य ईरानी सैन्य अधिकारियों की मौत हो गई थी। इससे गाजा युद्ध से पहले से ही तनावग्रस्त क्षेत्र में तनाव और बढ़ गया। हालांकि इजरायल ने हमले की जिम्मेदारी नहीं ली, लेकिन ईरानी सर्वोच्च नेता आयतुल्लाह अली खामेनेई ने बुधवार को कहा कि इजरायल को दंडित किया जाना चाहिए क्योंकि ये ईरानी धरती पर हमले के समान था, इसलिए उसे दंड ही दिया जाएगा। तो यूरोप से लेकर मध्य पूर्व तक अशांति और अस्थिरता का दौर पहले से ही चल रहा है। ऐसे में यदि वाकई ईरान ने इजरायल पर हमला किया तो ये तीसरे विश्व युद्ध की आशंका को और बढ़ा सकता है। अभी रूस यूक्रेन युद्ध और इजरायल हमास युद्ध चरम पर है। इससे पहले आर्मीनिया अजरबैजान युद्ध भी हो चुका है। इधर पाकिस्तान ईरान, पाकिस्तान अफगानिस्तान, चीन ताइवान, चीन फिलीपींस और भारत चीन व भारत पाकिस्तान के साथ उत्तर कोरिया व दक्षिण कोरिया के बीच भी तनाव चरम पर है। ऐसे में इजरायल पर ईरानी हमले से पूरे मध्य पूर्व में संघर्ष बढ़ सकता है। इजरायल के खिलाफ फिलिस्तीन पहले से युद्ध में है। अब ईरान, लेबनान और मिस्र जैसे देश भी जंग में कूद सकते हैं। ऐसे में अमेरिका, रूस, चीन की भी एंट्री हो जाएगी। ये तीसरे विश्व युद्ध की वजह बन सकता है। उधर इस्लामिक देश ईरान पर हमला होने की स्थिति में लामबंद हो सकते हैं। इजरायल के खिलाफ ईरान की संभावित जवाबी कार्रवाई से मध्य पूर्व सहित दुनिया में तेल की कीमतों पर गंभीर असर पड़ सकता है। मध्य पूर्व में युद्ध क्षेत्र का विस्तार हो सकता है। इसमें कई और देशों के कूदने से तेल की कीमतों में आग लगने के साथ महंगाई चरम पर पहुंच सकती है। ऊर्जा खाद्य का भारी संकट दुनिया में हो सकता है। कई देशों में हजारों लोगों को भुखमरी जैसी स्थिति का सामना करने के लिए मजबूर होना पड़ सकता है। तेल बाजार डामाडोल हो सकता है।
आपको बता दें, इजराइल हमास युद्ध ने गत छह महीने से पहले ही मध्य पूर्व में अशांति और अस्थिरता फैला दी है। गाजा पट्टी में मौतें, विनाश और तबाही ने मानवता के लिए भी बड़ा संकट पैदा कर दिया है। और ऐसे में अब ईरान और इजराइल के बीच अगर ये महायुद्ध होता है तो दुनिया भर में इससे परेशानी पैदा हो सकती है।